हेलो टू एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope you all are doing well. तो मैं हूं Joshika from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आप पढ़ सकते हो maths, science, SST absolutely for free at LearnoHub dot com. तो बच्चों आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास सेवेंथ ICSE बोर्ड का चैप्टर Ratio and Proportion, जिसमें हम आज कवर करेंगे Exercise 7B। और जिसने भी अभी प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है जिसमें हमने कवर किया था exercise seven A with the introduction part of ratio, so please go watch that video too. चलो अभी के लिए हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो चलिए बच्चों बात करते हैं, आज हम स्टार्ट करेंगे Proportion. लास्ट क्लास में हमने Ratio ऑलरेडी कवर कर लिया, उसकी एक्सरसाइज भी कवर ले कर ली है। तो आज का हमारा काम है कि Proportion क्या होता है उसको समझना। तो यहाँ पर उसकी डेफिनेशन क्या लिखी है कि when the four quantities are so related that the ratio between the first and the second quantity is equal to the ratio between the third and fourth quantities. क्या बोल रहे हैं, अगर मान लो कि आपके पास चार क्वांटिटी हैं, ठीक है, मान लेते हैं हम उसको अज्यूम कर लेते हैं ए बी सी डी। अब ये कह रहे हैं कि फर्स्ट सेकंड का जो Ratio है that is equal to the third and fourth, यानी Ratio क्या होता है, A upon B is equal to C upon D. Ratio के फॉर्मेट में ही अगर मैं लिखना चाहूं तो Ratio को हम कैसे डिनोट करते हैं, A is to B is equal to C is to D आना चाहिए। Then we can say that that the quantities are in Proportion. तो ये हम तब क्या बोलेंगे, तब वो Proportion में है। Proportion is equality of two ratios. Proportions का मेनली एक शॉर्ट एक वन लाइन की डेफिनेशन क्या है कि ये क्या होता है ना कि ये इक्वल, इक्वल दो Ratio जब इक्वलिटी पर होते हैं तो उस चीज को हम क्या बोल देते हैं कि भाई वो जो है ना वो Proportion में है, इक्वल Proportion में, इक्वल Ratio में, ठीक है। अब यहाँ पर बात आती है कि जैसे हमने ये, अ, Ratio को सिंबल कैसे देते हैं इस तरीके से इस टू, यहाँ पर Proportion को हम किस तरीके से डिनोट करते हैं, तो Proportion के लिए either put the sign of equality, equal होता है क्योंकि दो Ratio इक्वल होते हैं, या फिर, या फिर हम क्या लगा देते हैं यहाँ पर डबल कोलन, जैसे कि यहाँ पर लगता है single colon in terms of a ratio, यहाँ पर वो आ जाएगा आपका डबल कोलन इस तरीके से। यानी अगर मैं यहाँ पर इसमें बोलना चाहूं कि A is to B double colon अगर लगा है C is to D, यानी ये क्या है, ये सारे क्या है Proportion में है। ये Proportion में ये किसके लिए लगाते हैं कि ये जो Ratio है ये इस Ratio के बराबर है। क्लियर हुआ? यहीं पर अगर मैं अब एग्जाम्पल कुछ हम डिस्कस करते हैं, भी आगे हम देखते हैं, उसमें आप और समझोगे। अभी तो मैंने ए बी सी डी लेके समझाया है, अब मैं यहाँ पर नंबर्स लेके आप इस चीज को समझाती हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो चलिए डिस्कस करते हैं एक एग्जाम्पल जिसमें क्या है कि consider four quantities number 15, 20, 9 and 12। ठीक है, अब according to the proportion the ratio of the first and second is equal to the ratio of the, uh, third and fourth, then you can say that, that these four quantities are in proportion. ठीक है, ओके। अब यहाँ पर कहने का मतलब है कि 15 is to 20 is equal to 9 is to 12 आ रहा है क्या, ये हमें चेक करना है। तो अगर हम 15 इज टू 20 की बात करें तो वो क्या होगा, 15 अपॉन 20। और इसको अगर आप डिवाइड करते हो, जिससे ये एक कोई ऐसा कॉमन नंबर पिक करो जिससे ये दोनों डिवाइड हो जाए, वो कौन सा नंबर हो जाएगा, 5। क्या 5 3 जा 15, 5 4 जा 20 हो गया। नाइन इज टू ट्वेल्व को अगर आप करते हो तो नाइन अपॉन ट्वेल्व, थ्री थ्री जो नाइन एंड थ्री फोर जा। तो क्या ये दोनों का जो Ratio है वो बराबर आ रहा है, यानी फर्स्ट का Ratio सेकंड से, थर्ड का Ratio फोर से, क्या वो इक्वल है? बिल्कुल इक्वल है। यानी ये जो है हमारी quantities, four quantities are said to be in proportion. Clear हो गया ये, ये लाइन तो क्लियर ही हो गई होगी एकदम अब, ठीक है। यहाँ पर अभी तक हमने ए अपॉन बी समझा, हमने जैसे ही एग्जाम्पल लिया अब तो ये एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए, है ना। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए डिस्कस करेंगे कुछ important points regarding this term proportion. अब जब हम Proportion करते हैं तो उसमें हमने देखा कि भैया फर्स्ट का Ratio सेकंड से, थर्ड का Ratio फोर्थ से बराबर है, उसको हम क्या कहते हैं, Proportion. अब उस Proportion में जो हर एक क्वांटिटी है, हर एक इंडिविजुअल जो क्वांटिटी है in a proportion is called its term और इट्स Proportion. क्या कहलाएगा, इट्स Proportional और इट्स टर्म, ठीक है। अब Proportion में अगर आप बात करोगे तो जब आप फर्स्ट और लास्ट टर्म का Proportional निकालते हो, फर्स्ट और लास्ट, जैसे कि मैंने नंबर लिया है ए बी सी डी, तो ये फर्स्ट एंड लास्ट ये क्या कहलाते हैं हमारे एक्सट्रीम्स, बिल्कुल एक्सट्रीम एंड पे है ना, ऐसे आप समझ सकते हो याद करने का तरीका। फर्स्ट भी एक्सट्रीम स्टार्टिंग में है, ये एक्सट्रीम एंडिंग में है, ओके। तो फर्स्ट एंड लास्ट हमारे क्या कहलाते हैं, एक्सट्रीम्स कहलाते हैं। वहीं पर सेकंड एंड थर्ड हमारे क्या कहलाते हैं, ये जो बीच में सेकंड एंड थर्ड ये हमारे कहलाते हैं मीन्स, और ये क्या है हमारे एक्सट्रीम्स। एक्सट्रीम्स कैसे समझ में सकते हो, स्टार्टिंग और एंडिंग, ओके। अब हर एक Proportion के लिए जो प्रोडक्ट होता है एक्सट्रीम्स का, एक्सट्रीम का जो प्रोडक्ट है that is always equal to the product of means. अब ये क्या कह रहे हैं, एक्सट्रीम्स का प्रोडक्ट यानी A multiply D that is always equal to the B multiply C. ये कब, जब वो Proportion में है तो ये कंडीशन उनमें अप्लाई हो जाएगी कि भाई दो एक्सट्रीम्स का multiplication that is equal to the दो मीन्स के प्रोडक्ट के बराबर।
Fourth term of a proportion is called fourth proportional. ये जो फोर्थ टर्म है ये फोर्थ Proportional कहलाएगी। फर्स्ट है first proportional, second, third, fourth. Okay, चलो अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो चलिए देखते हैं अब एग्जाम्पल। एग्जाम्पल में क्या है कि find the fourth proportional of 3 4 18। Number आपको दिया फोर्थ Proportional. ओ अभी तो बताया था मैम ने कि that is the fourth term. Okay, तो यानी हम क्या करेंगे, let the fourth proportional be x, यानी 3 4 18 एंड एक्स हो गया। ठीक है, अब Proportion में क्या होता है, अब यहाँ पर according to the proportion the ratio of the first and second is equal to the ratio of third and fourth. यही था, यानी three is to four is equal to the eighteen is to x. यही तो हमने पढ़ा था स्टार्टिंग में ही, फर्स्ट स्लाइड में हमने यही पढ़ा था, यानी three upon four is equal to the eighteen upon x, है ना। फिर यहाँ से हम देखेंगे तो three x is equal to eighteen multiply four और x is equal to eighteen multiply four upon three. Three से ये गया six times, six multiply four x की वैल्यू यानी एक्स क्या आ गया मेरा 24। अब अगर मुझे एक्स 24 मिल गया यानी क्या मिल गया हमारा, hence the fourth proportional is 24 आ गया। ठीक है, अब ये क्या बोला था Proportional, यानी ये तो Proportion में थे तभी तो Proportional बोलते हैं इंडिविजुअल टर्म को। तो हमें एक्स की वैल्यू मिल गई, आप एंड में लिख दोगे hence the fourth proportional is 24। Clear to everyone? Now move ahead. तो चलिए बात करेंगे अब कंटिन्यूड Proportional की। अब ये क्या होता है, Proportional में तो हमने पढ़ा कि भैया फर्स्ट और सेकंड का that is equal to the third and fourth. साथ ही में हमने ये भी देखा कि एक्सट्रीम का product is equal to the mean के प्रोडक्ट के बराबर है। ठीक है, अब ये कंटिन्यूड Proportional क्या आ गया, three quantities are said to be in a continued proportion if the ratio between the first and second quantities is equal to the second and third. ये क्या बोला, इसने बोला कि जब इनको कब बोलेंगे कंटिन्यूड Proportion में है, जब ratio of the first and second is equal to the second and third ratio, then you can say that this is the continued proportion. Clear? अब मान लो यहाँ पर ए बी सी जो है वो हमारे कंटिन्यूड Proportion में है, तो उसमें तो ये रिलेशन वैलिड हो जाएगा कि कब होंगे, जब if A is to B is equal to B is to C. और इसको अगर मैं सॉल्व करती हूँ तो ये क्या हो जाएगा, A upon B is equal to B upon C. यहाँ से सॉल्व करती हूँ तो क्या हो जाएगा, B square is equal to A C, और क्या आ जाएगा, B is equal to square को हटाऊंगी तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका square root of A C.
आ गया, बिल्कुल आ गया। देखो यहाँ पे जो लिखा था इनमें वही हमको मिल ही गया, ठीक है। और मुझे यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है कि जो मेरा ए है वो फर्स्ट Proportional है, बी जो है वो सेकंड है, तो सी क्या है, सी मेरा हो जाएगा थर्ड Proportional. हम्म, ठीक है, ओके। अब मेरे पास, मैं मान लेती हूँ कि मेरे पास है थ्री नंबर्स, अज्यूम कर लेते हैं इसको समझने के लिए कौन-कौन से वो नंबर्स ले सकते हैं हम। साथ ही में अभी हम लोग को नंबर्स अज्यूम करने से पहले आप एक चीज और समझ लो कि सी जैसे हमारा थर्ड Proportional है, वैसे ही जो हमारा बी है जो कि सेकंड Proportional आप समझोगे वो हमारा है, उसका नाम है मीन Proportional बिटवीन, किन दोनों के बीच में है ये थ्री नंबर्स है, किसके बीच में है, बी ए एंड सी के बीच में है, ठीक है। अब क्वेश्चन किस तरीके से आ सकता है कि find the mean Proportional of two and eight. Two and eight का, टू एंड एट के बीच का आपको मीन Proportional निकालना है, यानी बी निकालना है। तो बी क्या होगा, अंडर रूट ए सी होगा। अंडर रूट ए सी करोगे तो क्या हो जाएगा, ए क्या है टू, बी क्या है एट, यानी अंडर रूट सिक्सटीन। अंडर रूट सिक्सटीन किस किस को पता है जल्दी से मुझे बताओ, क्योंकि मैंने आपको स्क्वायर रूट में बताया था। मैं यहाँ पे डायरेक्टली आंसर लिख रही हूँ फोर, आपको मुझे बताना है कि आपको अच्छे से निकालने आते हैं ना स्क्वायर रूट, है ना। तो हमने ये एग्जाम्पल भी डिस्कस कर लिया। साथ ही में आपको ये ध्यान रखना है कि जो ये तीन नंबर है आपके ए बी सी, ए और सी क्या हो जाएंगे इसके एक्सट्रीम, बी क्या होगा इसका मीन Proportional. वही तो बात करी है, इसको रटना नहीं, इस तरीके से समझ लेना, ठीक है, हो गया। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो चलिए डिस्कस करते हैं हम फिर से एक एग्जाम्पल। इस एग्जाम्पल में हम डिस्कस कर रहे हैं दो पार्ट्स। फर्स्ट पार्ट में क्या है कि find the mean Proportion between four and nine. Four and nine के बीच में आपको क्या निकालना है, मीन Proportion. तो फर्स्ट को मैं पहले सॉल्व कर ली हूँ, let the mean Proportion be x, यानी फोर एक्स एंड नाइन हो गया। मीन Proportion इसके बीच में आएगा। और हमने फॉर्मूला क्या पढ़ा है, अभी अभी पढ़ा है, b is equal to under root A C. और ये कब पॉसिबल है, जब ये कंटिन्यूड Proportion में होंगे और तभी हम मीन Proportion निकाल रहे हैं, है ना। उस कंटिन्यूड Proportion मतलब four upon x is equal to x upon nine. First और सेकंड का जो Ratio है that is equal to the third, second and third के बराबर। तो ये हो गया। यहाँ से आपका एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, फोर मल्टीप्लाई नाइन। एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, अंडर रूट फोर मल्टीप्लाई नाइन। ये क्या हो गया, under root thirty six. Thirty six is the square root, जिसका ये स्क्वायर है वही उसका आंसर है। किसका स्क्वायर है ये, सिक्स का, तो इसका सिक्स आंसर हो गया। क्लियर? चलो ये तो बात हो गई। अब बात करेंगे सेकंड पार्ट की। तो चलिए बात करते हैं सेकंड की। सेकंड में क्या दिया है आपको, निकालना है थर्ड Proportion. थर्ड Proportion यानी सी निकालना है। तो let the third Proportional B x, तो क्या हो जाएगा 12, 30 and x. If they are in the continued proportion, that means 12 upon 30 is equal to 30 upon x, है ना। यहाँ से x क्या हो जाएगा, x हो जाएगा 30 मल्टीप्लाई 30 अपॉन 12। अब हम क्या करेंगे, कैंसिल, कैंसिल करते हैं तो 2 से कैंसिल करिए, 6 जा 15, 3, 3 2 जा 6, 3 5 जा 15, तो ये कितना हो गया 15 मल्टीप्लाई 5, that means the answer is 75। X क्या आ गया हमारा 75। Hence the third proportion is 75। Clear. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। चलिए बात करेंगे अब नेक्स्ट एग्जांपल, जिसमें क्या है कि if A is to B is equal to four is to five and B is to C six is to seven, then find A is to C. ठीक है, यानी आपको क्या गिवन है, ए अपॉन बी गिवन है आपके पास four upon five, B upon C आपको दिया गया है सिक्स अपॉन सेवन। आपको निकालना क्या है, ए अपॉन सी आपको फाइंड आउट करना है, है ना। अब इसमें हमें ऐसा रिलेशन बनाना पड़ेगा जिससे ए अपॉन सी हो जाए। क्या करें क्या करें, दिख रहा है मुझे इन दोनों में ना बी कॉमन आ रहा है, लेकिन बी की वैल्यू डिफरेंट है। ओके, ये भी सही कह रहे हो मैम आप, लेकिन अगर मैं इन दोनों का प्रोडक्ट करती हूँ, यानी A upon B multiply B upon C करती हूँ, तो मुझे एट द एंड क्या मिलेगा, बी से B cancel, A upon C ही मिलने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्या कर दूंगी, अब इनकी वैल्यूज रखूंगी। क्या हो गई इसकी, four upon five multiply six upon seven, जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, ए अपॉन सी के बराबर आएगा। सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, और ये कैसे आ गया, क्योंकि हमने पढ़ा है फ्रैक्शन में कि जब इस तरीके से होता है तो न्यूमरेटर न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई कर देते हैं, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो रिजल्ट जो आ गया वो मेरा क्या हो गया, ए अपॉन सी। तो आप क्या लिखोगे, hence A is to C is equal to twenty four is to thirty five. Now move ahead. तो चलिए बात करेंगे एक और एग्जाम्पल की, और ये अच्छा एग्जाम्पल है, थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है, समझना इसको अच्छे से। क्या है, if A upon B, A ratio B is equal to four upon five, B ratio C is equal to six upon seven. Find क्या करना है, A ratio B ratio C, ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करें, अगर हम उस तरीके से भी करेंगे तब भी हमको ना ये तो नहीं मिलने वाला, यानी कुछ डिफरेंट मेथड करना पड़ेगा। यहाँ पर एक मेथड आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि जो आपने फ्रैक्शन पढ़ा था वहां पर आपने देखा था कि जब इनमें अगर हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सेम नंबर का मल्टीप्लाई करते हैं तो जो फ्रैक्शन है वो हमारा चेंज नहीं होता है, यानी आपका जो Ratio है यहाँ पर वो चेंज नहीं होगा। अगर मैं इसको ये भी बोलूँ A ratio B four ratio five and B ratio C is सिक्स Ratio सेवन, बात तो एक ही है। यानी मैं अगर यहाँ पर दोनों में, इसमें भी और इसमें भी अगर सेम नंबर का मल्टीप्लाई करती हूँ तो मेरा जो Ratio है वो चेंज नहीं होने वाला है। अब वो नंबर मुझे ऐसे चूज करना है जिससे यहाँ पर भी जो बी है और यहाँ पर भी जो बी है ना, इन दोनों की जो वैल्यू है ना वो सेम हो जाए। ऐसा नंबर मुझे सोचना पड़ेगा। फाइव और सिक्स में ऐसा नंबर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यानी मैं इस Ratio की अगर बात करूँ तो यहाँ पर अगर मैंने इसमें सिक्स से मल्टीप्लाई किया और इस Ratio की अगर बात करूं मैंने फाइव से मल्टीप्लाई किया, क्यों? देखो सिक्स फाइव से थर्टी, फाइव सिक्स जो थर्टी, मतलब बी की जो वैल्यू जो मुझे सेम चाहिए वो मुझे मिल जाएगी, अचीव कर लेंगे अपना गोल। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा twenty four is to thirty और बी इज टू सी क्या हो जाएगा मेरे लिए यहाँ पर thirty is to thirty five. Okay, अब मुझे क्या निकालना है, A is to B is to C. हम्म, तो क्या मैंने निकालने लिए आसान हो गया है? बिल्कुल, बिकॉज बी की जो वैल्यू है वो सेम हो गई है, तो यानी ए की तो twenty four, B thirty, thirty five, that's it. जब भी आपको इस तरीके का क्वेश्चन आएगा आपको सिर्फ वहां पे दिमाग में रखना है कि हमें इस तरीके का नंबर चूज करना है जिससे उसमें जो कॉमन वाला पार्ट है वो हमारा सेम हो जाए। ठीक है, अब बढ़ेंगे हम नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं अब सेवन बी की। सेवन बी में के फर्स्ट क्वेश्चन की, जिसमें क्या है कि check whether the following quantities form a Proportion और नॉट। ठीक है, ओके। अब Proportion के लिए हमने देखा था फर्स्ट और सेकंड का जो Ratio है वो थर्ड और फोर्थ के बराबर हो। एक और हमने पढ़ा था the product of extremes that is equal to product of mean. और ये आया कैसे होगा, देखो three x upon seven x is equal to twenty four upon fifty six, three x multiply fifty six, twenty four multiply seven x. ये क्या हो गया भाई, थ्री एक्स क्या है एक्सट्रीम, फिफ्टी सिक्स क्या है एक्सट्रीम, एक्सट्रीम हो गया, मतलब यही कंडीशन है। ठीक है, ट्वेंटी फोर क्या है मीन, सेवन क्या है, बिल्कुल यहीं से आया था। हाँ अब समझ में आ गया है ना। चलो इसको भी रटने की जरूरत नहीं, एक आपने अगर रट लिया तो भैया चलो हो जाएगा काम, अगर एक आपने अच्छे से समझ लिया। ठीक है, अभी यहाँ पर क्या होगा, सिक्स थ्री जा एटीन, कैरी one, one sixty eight x, seven four जा twenty eight, carry two, seven to जा फोर्टीन, वन सिक्सटी एट एक्स। क्या ये दोनों बराबर आ रहे हैं? यस मैम आ रहे हैं। यानी ये किसमें है, ये हमारे Proportion में है कि Proportion होने की कंडीशन को तो इन्होंने सेटिस्फाई कर दिया भैया, product of extreme is equal to the product of means. Okay, similarly हम यहाँ पे फोर्थ पार्ट करेंगे, सारे पार्ट्स हम नहीं करने वाले हैं, तो जितने भी पार्ट्स यहाँ बचने वाले हैं, जो भी क्वेश्चन लेफ्ट आउट होता है that means you have to practice it. Okay, अब यहाँ पर भी कर लो 0.4 upon 0.5 is equal to 2.9 upon 3.5, 0.4 multiply 3.5 equal to 2.9 multiply 0.5। अब मल्टीप्लाई नॉर्मल वे में करोगे, ठीक है, फाइव फोर जा ट्वेंटी टू, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर्टीन, वन फोर्टी। अब डेसिमल कितनी बार आएगा, total number of decimal places आप काउंट करोगे, इसमें 1, इसमें 1 यानी 2, तो राइट हैंड साइड से 1 2 1.4 0। अब यहाँ पे कर लो 45 4, तो फाइव टू जा टेन फोर्टीन, तो 1.45। क्या ये दोनों बराबर आ रहे हैं? नहीं आ रहे, नॉट इक्वल टू, ये 1.4 है, ये 1.45 है, तो ये नॉट इन Proportion हो जाएगा। क्लियर? अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो चलिए बात करेंगे अब सेवन बी के सेकंड क्वेश्चन की, जिसमें भी हम करने वाले हैं दो पार्ट डिस्कस। रिमेनिंग पार्ट आपको खुद ट्राई करने हो, कोई भी अगर डाउट है, इतू सा भी डाउट है, then you can ask me on the LearnoHub dot com ask question section module. Okay, find the fourth proportional of 3 12 4। तुम नहीं पता है तो क्या करेंगे, let the fourth proportional be x. Proportional है यानी Proportion में तो होंगे ही, तभी तो हर एक टर्म कहलाती है हमारी Proportional में। ओके, तो यानी three is to twelve is equal to four is to x. कैसे, मैंने क्या कर लिया, थ्री अब ट्वेल्व फोर एंड एक्स अज्यूम कर लिया है, तो यही होगा three upon twelve is equal to four upon x, three x is equal to four multiply twelve, x is equal to four multiply twelve upon three, three four चार ट्वेल्व, एक्स की वैल्यू आ गई मेरी 16, यानी फोर्थ Proportional क्या आ गया फर्स्ट पार्ट का 16। अब हम क्या करेंगे, थर्ड फोर्थ पार्ट सॉल्व करते हैं। फोर्थ में क्या है, सेम लेट अज्यूम कर लो एक्स, तो क्या हो जाएगा one upon three, two upon five and eight point four था पहले, अब यहाँ पे कॉमा लगाओगे नेक्स्ट हो गया, ठीक है। अब क्या है ये one upon three ratio two upon five is equal to eight point four ratio x, यानी one upon three upon two point five is equal to eight point four upon x, ठीक है मैम, ओके। यहाँ पर और हम यहाँ पर जब हमारे पास दो फ्रैक्शन को हम डिवाइड करते हैं तो हम क्या करते हैं, one upon three divided by two upon five, sign करो मल्टीप्लाई का चेंज बीच में और ये रेसिप्रोकल कर दो, ये तो एज इट इज रहा। ये क्या हो गया, five upon six is equal to eight point four upon x, five x is equal to eight point four multiply six, x is equal to eight point four multiply six upon five. ये क्या हो जाएगा मेरा, मल्टीप्लाई करो, सिक्स फोर जो twenty four, carry two, eight six जो फोर्टी एट, फिफ्टी, डेसिमल एक, एक ही डेसिमल प्लेस है तो यानी fifty point four upon five. Answer क्या आ गया, fifty point four upon five. The fourth Proportional is fifty point four upon five. तो हमारा यहाँ पर फोर्थ Proportional क्या आया, fifty point four upon five, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर, कुछ लोग बोलेंगे इसको भी डिवाइड कर दो, fifty point four upon five को जब आप डिवाइड करोगे तो फाइव वन जा फाइव, जीरो पॉइंट आ जाएगा, फिर जीरो और फोर था, फोर के बगल में क्या आ जाएगा फोर्टी एट, एक्स क्या हो जाएगा टेन पॉइंट जीरो एट। आप चाहो तो इसको प्रॉपर डिवाइड के फॉर्मेट में भी एक बार करके देख लो। फिफ्टी पॉइंट फोर फाइव से डिवाइड करना है, वन फाइव जीरो पॉइंट, फिर ये क्या लिख दोगे आप फोर। अब फोर तो डिवाइड होगा नहीं, यानी यहाँ पर आपको जीरो तो यहाँ पर भी zero, eight times forty, remainder is zero. Same answer आ रहा है। तो आपकी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई ten point zero eight in case of a fourth part, और आपका फोर्थ Proportional यहाँ पर निकाला है। दैट्स ऑल। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड में क्या है कि find the third Proportional of second part लिया है, थर्ड पार्ट हम डिस्कस कर रहे हैं, बाकी पार्ट आपको खुद करना है, ठीक है। पहला क्या है, two metre forty centimetre and you know one metre is equal to hundred centimetre, therefore two metre is equal to two hundred centimetre and this will become two hundred plus forty centimetre, that means two forty centimetre, forty centimetre एक आपके पास है। और थर्ड आप क्या मान लोगे, एक्स, ठीक है। अब अगर ये कंटिन्यूड Proportion में है दैट मीन्स two forty upon forty is equal to forty upon x. ये मैंने कैसे सोच ली है, सोचो, क्योंकि मैंने पढ़ा है थर्ड कंटिन्यूड Proportional में a upon b is equal to b upon c, वही किया है। तो a two forty x is equal to forty multiply forty, x will comes out forty multiply forty upon two forty, एक जीरो से एक जीरो कट गया, फोर सिक्स जा सिक्सटी फोर हो गया। अब यहाँ पर टू थ्री जा और ट्वेंटी, यानी x की वैल्यू क्या आ गई ट्वेंटी अपॉन थ्री। क्या आएगा यूनिट सेंटीमीटर आएगी क्या, सोच के बताओ, बिल्कुल आएगी, है ना, क्योंकि हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक उसकी एक थर्ड Proportional निकाल रहे हैं, तो थर्ड Proportional भी सेंटीमीटर में होगा। अब थर्ड की बात करते हैं, थर्ड में भी आप अज्यूम कर लोगे x है ना। तो 1.8 अपॉन 0.6 is equal to 0.6 upon x, तो 1.8x is equal to 0.6 multiply 0.6, x will equal to 0.6 upon 0.6 upon 1.8। यहाँ से ये पॉइंट से ये पॉइंट गया, कैसे गया, क्योंकि जब हम कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पर आपका एक पॉइंट आप शिफ्ट कर लोगे, बराबर जितना ऊपर करोगे उतना नीचे, तो हमने वही किया। सिक्स थ्री जा हो गया एटीन और ये हो गया टू, तो आंसर क्या आ गया 0.2। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई 0.2, ठीक है। तो ये वाले लॉजिक से हमने इसको सॉल्व कर लिया है, आपके दोनों आंसर मिल गए, बाकी रिमेनिंग पार्ट खुद ट्राई करोगे। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो चलिए बात करेंगे फोर्थ क्वेश्चन की। फोर्थ में क्या है कि find the mean proportional between 3 and 27, this is the second part. Mean proportion का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, क्या था, B equal to A C, where B is known as mean proportion. यानी यहाँ पर आपके पास कैसे आपके होते हैं थ्री बी एंड 27, ओके। तब हमारा 3 upon B is equal to B upon 27 जब होता है तो B square is equal to A C का मल्टीप्लाई, यानी 27 multiply 3। From here you will get this formula. ये हमने कब पढ़ा था, कंटिन्यूड Proportion में। अब बी आपको निकालना है, ए और सी आपको गिवन है, तो बी क्या हो जाएगा 3 multiply 27, this is 81, this will gives you the result 9, because 81 किसका स्क्वायर रूट है, 9 का, जिसका ये स्क्वायर है। अब बात करेंगे थर्ड पार्ट की, सेम फॉर्मूला आप लगाओगे, b is equal to 0.9 multiply 2.5 spell. तो थर्ड में भी हमने क्या करेंगे, सेम फॉर्मूला, सेम फॉर्मूला क्या है, b is equal to under root A C, A की वैल्यू 0.9, सी की वैल्यू 2.5 हमने रख दी। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, कैरी फोर, नाइन टू जा एटीन, एटीन प्लस फोर ट्वेंटी टू। नॉर्मल मल्टीप्लाई होता है जब डेसिमल नंबर्स होते हैं। अब हम डेसिमल लगाएंगे, कैसे लगाते हैं, total number of decimal places count कर लेते हैं। तो इसमें 1 है, इसमें 1 है, यानी कितनी हो जाएंगी आपके पास, यहाँ से राइट हैंड साइड से 1 2 2.25। अब इसको आपको क्या निकालना है, स्क्वायर रूट निकालना है। जल्दी से बताओ इसका स्क्वायर रूट क्या होगा, किसका ये स्क्वायर है, तो निकालिए इसका स्क्वायर रूट कैसे। आप देखो इसको सॉल्व करते हैं, 2.25। जब हमें डेसिमल हटाना होता है तो हम डिनोमिनेटर में उतने नंबर ऑफ जीरो लगा देते हैं जितने डेसिमल के बाद नंबर होते हैं। तो ये हो गया। अब आप निकालोगे 225 का स्क्वायर रूट, तो यहाँ से आप इस तरीके से बनाओगे, ठीक है। अब 1 1 जा 1, वन बचा, यहाँ पर टू आ गया। अब ये कितनी बार जाएगा, क्योंकि आप पूरा लिखोगे पेयर को 125। अगर मैं यहाँ पर 5 लेती हूँ तो यहाँ पर भी 5, तो 25 5 ज़ा 125 हो जाएगा, 5 125, यानी ये किसका है, 15 का ये स्क्वायर था 225, इसलिए इसका स्क्वायर रूट क्या हो गया 225 का 15, 100 का सबको पता ही होगा 10, आंसर कितना आ जाएगा 1.5। कैसे, डिनोमिनेटर से मुझे हटाना है तो मैं उतने न्यूमरेटर में राइट हैंड साइड से काउंट करके डेसिमल पॉइंट लगाऊंगी जितने नंबर ऑफ जीरोस थे, तो यहाँ पर से 1 थे तो लग गया 1.5 हो गया। दैट्स इट, थर्ड हमारा सॉल्व हो गया। फोर्थ आप इस तरीके से ही सॉल्व कर लोगे, that is your homework. Clear? And do comment below what is your answer for the fourth part. Okay, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करेंगे अब फिफ्थ क्वेश्चन की। फिफ्थ में हमारे पास हमने लिए हैं तीन पार्ट्स, रिमेनिंग आपको खुद ट्राई करने हैं। तो फर्स्ट में क्या है कि आपके पास A is to B is given to you three is to five and B is to C is given to you four is to seven. Here you can see B is common to both one. हमने ऐसा एग्जाम्पल भी देखा था। अब हमारा काम क्या होगा, हमें यहाँ पर ऐसे नंबर का मल्टीप्लाई करना है जिससे यहाँ पर जो बी की वैल्यू, यहाँ पर जो बी की वैल्यू वो सेम हो जाए। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर 4 है, यहाँ पर 5 है बी में, तो मैं अगर यहाँ पर 4 का मल्टीप्लाई कर दूं और यहाँ पर 5 का मल्टीप्लाई कर दूं, क्या हो जाएगा, 4 3 जा 12, 12 इज टू ट्वेंटी, एंड इधर क्या हो जाएगा B is to C twenty is to thirty five आ गया। अब मैं यहाँ पर A is to B is to C निकाल सकती हूँ, क्या हो जाएगा twelve is to twenty is to thirty five हो गया है। ठीक है, बिल्कुल हो गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ तक, तो शायद आपका आंसर भी आ गया होगा। तो हमारा जो फर्स्ट पार्ट है वो सॉल्व हो गया। अब हम क्या करेंगे, सेकंड पार्ट। तो चलिए सेकंड पार्ट भी सिमिलर लग रहा है मुझे। X is to Y आपको गिवन है two is to three and Y is to Z आपको गिवन है फाइव इज टू सेवन। अब मुझे यहाँ पर जो y है वो दोनों में कॉमन है, यहाँ पर 5 है, यहाँ पर वो 3 है। ठीक है, तो यहाँ पर आप मल्टीप्लाई कर दो 5 का, यहाँ पर कर दो 3 का, क्योंकि मल्टीप्लाई करने के बाद डिनोमिनेटर एंड न्यूमरेटर में वैल्यू तो चेंज नहीं होने वाली, यानी Ratio चेंज नहीं होता है। फिफ्थ ये कितना हो गया टेन इज टू फिफ्टीन और ये आपका हो गया फिफ्टीन इज टू ट्वेंटी वन। ठीक है, अब आपका Ratio क्या हो जाएगा, X ratio Y ratio Z क्या आ जाएगा, ten ratio fifteen ratio twenty one, which is your final answer for this one. अब हम करेंगे सिक्स्थ पार्ट। तो चलिए बात करते हैं अब सिक्स्थ पार्ट की। सिक्स्थ में हमारे पास गिवन है मिक्स्ड फ्रैक्शन के फॉर्म में, तो इसको आप एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज कर लो। फोर वन जा फोर, फोर हो गया प्लस वन यानी फाइव अपॉन फोर। फॉर्मूला सबको याद है या नहीं कि लिख लो, क्या था, integral part Multiply denominator plus numerator upon denominator. Same formula लगा रही हूं मैं यहाँ पर, थ्री टू जो six, six plus one seven upon three is equal to P is to Q and Q is to R आपको दिया गया है फोर टू जो eight plus one nine upon two is to five four जो twenty one upon four. Here you have to find the value of P is to R. अब ये कैसे आएगा, मेरे पास है P upon Q and Q upon R. अब मुझे दिख रहा है कि अगर मैं इन दोनों का मल्टीप्लाई करती हूँ तो मेरा जो रिजल्ट बचेगा वो P अपॉन आर बचेगा। यानी अगर मैं यहाँ पर Q अपॉन आर का मल्टीप्लाई करती हूँ तो रिजल्ट क्या हो जाएगा, Q से Q cancel, P upon R बचेगा। ऐसा भी हमने एग्जाम्पल किया था। अब आप सिंपली क्या करोगे, P अपॉन Q की वैल्यू रखोगे। चलिए रखते हैं। P क्या है मेरे पास, फाइव अपॉन फोर, Q क्या है मेरे पास, seven upon three, multiply Q क्या है मेरे पास, nine nine upon two and R क्या है, ट्वेंटी वन अपॉन फोर, यही है, ठीक है। तो ये तो आपने यहाँ पे वैल्यूज रख दी। अब इसको सॉल्व करना कुछ लोगों के लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। वो लोग क्या करेंगे, वो लोग पहले P अपॉन Q की वैल्यू जो है five upon four upon seven upon three को ही सॉल्व कर लो। तो P अपॉन Q क्या आ जाएगा, five upon four divided by seven upon three है। जब डिवाइड हटाते हैं तो मल्टीप्लाई आएगा इसका रेसिप्रोकल थ्री अपॉन सेवन, ये क्या हो जाएगा, fifteen upon twenty eight is P upon Q. ठीक है, उसी तरीके से आप Q अपॉन आर को भी सॉल्व कर सकते हो। Nine upon two divided by twenty one upon four, यहाँ पे फोर अपॉन ट्वेंटी वन कर दो, टू टू जा थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री सेवन जा थ्री टू जा सिक्स, सिक्स अपॉन सेवन आ जाएगा। तो ये हमने सॉल्व कर लिया, ये हमने सॉल्व कर लिया, इन दोनों की वैल्यू रख दो, fifteen upon twenty eight multiply six upon seven, ये आपका यहाँ से आपको दिख रहा है। अब यहाँ पे क्या करोगे, अब सिंपली यहाँ पे फिर से डिवाइड करना शुरू करो। कैसे, थ्री टू थ्री जा सिक्स और यहाँ पर हो गया वन एंड फोर, तो आपके पास हो गया fifteen multiply three is forty five, fourteen multiply seven, seven four जो ट्वेंटी एट, कैरी टू, ये हो गया आपका 98। तो 45 upon 98 is what, that is your P upon R. आपका क्या निकल आया ये P अपॉन आर. आपने क्या करा, आपने यहाँ से पहले इन दोनों को देख के समझ में आया कि इन दोनों प्रोडक्ट करते हैं तो P अपॉन आर मिलेगा। फिर आपने P अपॉन Q को सॉल्व कर लिया इंडिविजुअली, Q अपॉन आर को सॉल्व कर लिया individually, then put the values and solve it and you will get the answer. अब चलते हैं नेक्स्ट। तो चलिए डिस्कस करते हैं sixth question from the same exercise that is your seven B. इसमें आपको क्या दिया है, x is to y, यानी x upon y is equal to five upon four and also here two upon x is given to you three upon eight. From here you will get the answer of x. X क्या हो जाएगा? 3x is equal to 8 multiply 2, x is equal to 8 multiply 2 upon 3. That gives you the result 16 upon 3. Now put the value of x here and you will find your answer y. निकाल लोगे क्या आया है? 16 upon 3. 16 upon 3 y is equal to 5 upon 4. से क्या हो जाएगा? 16 multiply 4 is equal to 5 multiply 3y. तो यहां से आपको y क्या मिलेगा? Y is equal to 16 multiply 4 upon 5 multiply 3. 6 4 जो 24, कैरी हो गया 2, 64 upon 5 3 जो 15. That is your answer for y. क्या आ गया? 64 upon 15. That's all. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं अब हम eighth question from the same exercise, that is show that 2, 12, 72 are in continued proportion. Continued proportion सबसे पहले तो यहाँ पता होना चाहिए, जो लोग अभी पढ़ रहे हैं उनको अभी याद रहेगा, लेकिन उस टाइम पे भी याद आना चाहिए ना, तो इसलिए क्या कहते हैं, ध्यान से पढ़ो। कंटिन्यूड Proportion में कहने का मतलब क्या होता है? Ratio of first and second is equal to the ratio of second and third. When we have the three numbers like this, like this one, the first and second is equal to the second and third, then you can set the, the ratio, then, then the proportion is in continued proportion. Okay, तो यहाँ पर भी ये A है, ये B है, ये C है, यानी 2 upon 12 का जो ratio है that is A upon B, that is 1 upon 6. वो किसके बराबर आना चाहिए? B अपॉन सी क्या आ रहा है? 12 अपॉन 72। तो आपको पता है 12 की टेबल जिसको याद नहीं है तो याद कर लो, 12 वन जा 12, 12 सिक्स जा, दैट इज 1 अपॉन 6। तो क्या ये दोनों बराबर आ रही हैं? Yes, A upon B is equal to B upon C, 1 upon 6 is equal to 1 upon 6। That means since this one, therefore 2, 12 and 72 are in continued proportion. बस सॉल्व हो गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो बच्चों आई होप आज का जो सेशन था जिसमें हमने कवर कर लिया Proportion का पूरा पार्ट 7 भी फिनिश हो गया है और आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आपने एक एक एग्जाम्पल, एक एक क्वेश्चन मेरे साथ साथ अच्छे से क्रिस्टल क्लियर कर लिया होगा। अब जैसा कि आप जानते हो LearnoHub फ्री है पर बेस्ट, और यहाँ पर आपको मिलता है Maths ISST absolutely for free at LearnoHub dot com. So thank you everyone.